और दोस्तों कैसे हो यार आप सभी, मैं आप सभी को वेलकम करता हूं आपके favourite YouTube channel JR tutorials में। दोस्तों मेरा नाम है गौरव मुंद्रा, मैं आप सभी को पढ़ाता हूं, मतलब स्पेशली कॉमर्स के बच्चों को पढ़ाता हूं, पता है क्या, इकोनॉमिक्स, ओसीएम एंड एसपी, है ना। तो दोस्तों यार इलेवेंथ वाले बच्चों, मेरे बाकी प्यारे बच्चों, कैसे हो यार आप सभी। बच्चा कह रहा है सर एक सेकेंड, क्या हो गया दोस्त, मैं कॉमर्स का नहीं हूँ। अच्छा ऐसा बात है क्या, अरे कोई बात नहीं। देखो अब आपको, अब हमारे जो दोस्तों ये जो वीडियो है ना, ये कॉमर्स के बच्चों का है। अब आप जो कॉमर्स के बच्चे नहीं हो, आपको क्या करना है, आपको अपने कॉमर्स वाले फ्रेंड्स के साथ शेयर करना और बोलना है देख मेरे भाई आजा जल्दी से वीडियो देख, एसपी के लिए लेक्चर्स आ चुके हैं। आप सभी का प्यारा सब्जेक्ट है कि नहीं, एक बार कमेंट सेक्शन में बताना दोस्तों। आज क्या करने वाले हम, आज हम करने वाले हैं लेसन नंबर सेवन को स्टार्ट करने वाले, पहला लेक्चर होने वाला है। तो दोस्तों यहाँ पे ना यार दोस्तों मुझे ये लेक्चर में आपका स्टार्ट टू एंड पूरा फोकस चाहिए, क्योंकि दोस्तों ये जो लेक्चर है ना ये पूरे लेसन का बेस बिल्ड करने वाला है और आज ये बहुत ही ज्यादा मजा आने वाला है पढ़ने को, ठीक है। तो पूरा साथ चाहिए मेरे को आप सभी का, दोगे कि नहीं दोस्तों के साथ ये वीडियो को दोस्तों शेयर करना है आपको, ठीक है। साइंस वाले बच्चे हो, छोटे से बच्चे हो, कोई बात नहीं ना यार, अपना ही चैनल है, है ना। अब हम सब क्या है दोस्तों, एक परिवार है, तो परिवार को सपोर्ट करो। ये जो वीडियो है दोस्तों, ये जो लेक्चर है और जो चैनल है, आपको इसको शेयर करना है यार। अब जो भी है सब कुछ आप पर है दोस्तों, देखिए चलिएगा। बाकी एसपी जो है ना दोस्तों, आज हम क्या सीखने वाले, आइए। लेकिन दोस्तों उससे पहले एक याद कीजिए, एक बात याद कीजिए मेरी, क्योंकि ये जो लेसन नंबर है पता है कौन सा चल रहा है, सेवन। तो अगर कोई बच्चा है ना जिसने लेसन नंबर मोस्ट प्रेफरेबली मैं कहना कहना चाहूंगा दोस्तों फोर्थ, फिफ्थ एंड सिक्स्थ अगर आपने नहीं देखा है तो मुझे ऐसा लगता है आज ना यार कहीं ना कहीं जगह आपको थोड़ी सी दिक्कत होगी, है ना। या फिर आपने सेल्फ स्टडी में थोड़ा सा कुछ आप कह सकते हो कॉम्प्रोमाइज कर लिया आपने कि यार एग्जाम में तो यार चलो ठीक है एग्जाम में पास होना है बस, तो इसको मैं सिर्फ रीड करके ले लेता हूँ। अगर आपने कुछ ऐसा कुछ करा है दोस्तों तो आज आपको दिक्कत होने वाली है इस पूरे लेक्चर में, इस पूरे लेसन में, क्योंकि ये जो लेसन है ना दोस्तों, क्या नाम है इसका, कंपनी मीटिंग्स वन, तो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और लेसन नंबर एट भी इसके साथ ही पूरी तरह से कनेक्टेड है। तो आप समझ सकते हो दोस्तों इस लेसन की कितनी इंपॉर्टेंस है। और मैं आपको बता दूं, जब दोस्तों आप सेकंड यूनिट टेस्ट कह लो या फिर जब आप सेकंड टर्म की प्रिपरेशन करोगे तो ये लेसन जो है ना most important, like lesson number seven, lesson number six और लेसन नंबर एट आपके पूरे 11th SP का इतना इंपॉर्टेंट है। और वो वाला पार्ट एमओए एंड एओए वाला पार्ट इतना इंपॉर्टेंट है। अगर आप सिर्फ दोस्तों सिर्फ ये भी करके जाओगे ना, लाइक आपका इलेवेंथ तो बहुत अच्छा जाएगा, आपका ट्वेल्थ भी बहुत अच्छा जाएगा, आपका जो ग्रेजुएशन है दोस्तों, ग्रेजुएशन के साथ साथ जो आपकी सीए की एग्जाम्स हो गई, सीएस की एग्जाम्स हो गई, सीएमए हो गया, एमबीए हो गया, बहुत, और एलएलबी भी बहुत अच्छी तरह से निकलेगी। एसपी जो है एंट्रेंस में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, ठीक है। अब स्टार्ट करें इस लेसन को। चलिए क्या लिखा है, कंपनी। कंपनी का मतलब पता है ना, एक ऐसा आर्टिफिशियल इंसान जिसके हाथ पांव तो नहीं है लेकिन उसको जो चलाते हैं वो कुछ लोग होते हैं जिसे हम दोस्तों बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स कहते हैं, सीईओ कहते हैं, है ना। सीईओ याद आ रहा है कि नहीं? और दोस्तों जब आप एक इंसान हो, हाँ, कैमरा के पीछे जो बच्चा बैठा है, हेलो हेलो, आप लॉ को फॉलो करते हो कि नहीं? बच्चा कह रहा है सर बिल्कुल करता हूँ, एकदम देश का नागरिक हूं मैं, सारे लॉस फॉलो करता हूँ, हेलमेट पहन के गाड़ी चलाता हूँ, बहुत अच्छी बात है, लाइसेंस भी है मेरे पास। अरे लाइसेंस है आपके पास, क्या बात कर रहे हो, चलिए चलिए। बाकी लेकिन दोस्तों कंपनी जो है ना, क्या ये गाड़ी चला सकती है ऐसा पी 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 हटो साइड से हटो, कंपनी आ रही, नहीं ऐसा होगा ही नहीं ना। तो बस ये क्या है दोस्तों, ये एक आर्टिफिशियल लीगल पर्सन है, लेकिन उसी के साथ ही साथ दोस्तों ये जो है ना एक लीगल पर्सन तो है ही, आर्टिफिशियल है तो क्या हुआ, लेकिन एक लीगल पर्सन तो है ना। तो दोस्तों इसको भी लॉज फॉलो करने पड़ते हैं, ठीक है। अब ये जो लॉज कैसे फॉलो करती है, किसके बिहाफ में करती है दोस्तों, मतलब कंपनी जो है, अब इसके हाथ पांव तो है नहीं सर, तो ये लॉ कैसे फॉलो करेगी? तो दोस्तों जो कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के लोग हो गए, जो कंपनी का सेक्रेटरी हो गया है ना, कंपनी सेक्रेटरी जिसे कहते हैं, फिर दोस्तों आप कह सकते हो जो कंपनी का सीईओ हो गया या मैनेजर हो गया, दोस्तों ये लोग के वजह से ही अब जो कंपनी है ना अपने सारे गवर्नमेंट के पास आप कह सकते हो सारे जो आप पेनल्टी भरनी होती है ना, तो ये सब क्या करते हैं गवर्नमेंट के, जो गवर्नमेंट के पास आपको फाइलिंग देनी होती है भाई, पता है आपको कंपनी अपने नाम की भी फाइलिंग देती है कि हेलो गवर्नमेंट सुनो ना, आपको पता है मेरे को कंपनी खोलनी है, पता है कौन से नाम की खोलनी है, jrtutorials के नाम की मुझे कंपनी खोलनी है। तो दोस्तों ये वाली फाइलिंग भी इनफैक्ट आपको गवर्नमेंट के पास करनी होती है, और वो जो गवर्नमेंट है उसको हम रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज कहते हैं। याद आ रहा है कि नहीं, वो पुराने दिन देखो यार, ये आज हम पहले लेक्चर में नहीं सीख रहे ये सब दोस्तों जो बातें हैं ये हम अब तक पूरे कितना लेसन नंबर सेवन चल रहा है ना, लेसन नंबर सिक्स तक ये जो मैं अभी बताया आपको ये सब क्या है, ये एक इंट्रोडक्शन है, है ना। लेकिन अब ये कंपनी का मीनिंग मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा था, ऐसा बहुत टाइम हो गया आपको एसपी पढ़े है ना, बच्चा कह रहा है हाँ सर क्या बताया आपको, लेकिन इसलिए मैं सोचा थोड़ा सा रिकैप हो जाए, है ना दोस्तों। डायरेक्टर्स वाला चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है, पूरी जान लगा दो उसको समझने के लिए, ठीक है। बाकी देखिए मीटिंग्स, अब ये लेक्चर को स्टार्ट करने से पहले आइए समझते हैं मीटिंग्स क्या होता है, ठीक है, बहुत मजा आएगा यहाँ पे ध्यान दीजिए। मीटिंग इज डिराइव्ड, ये जो मीटिंग वर्ड है ये कहां से लाया गया है? Meeting is derived from a Latin word. देखिए ज्यादातर वर्ड्स जो है ना दोस्तों ये ज्यादातर लैटिन वर्ड होते हैं या फिर ग्रीक से लिए गए होते हैं। चलिए देखते हैं, यहाँ तो ये जो मीटिंग है ना ये तो लैटिन वर्ड है। चलिए इसका मतलब क्या होता है, लैटिन वर्ड मेटा, ठीक है, meta means face to face, ठीक है, आमने सामने आपने कुछ बात करी, ठीक है, अब उस चीज को मीटिंग कहते हैं। चलिए इसको थोड़ा सा डिटेल में जाते हैं। Defined as a gathering, gathering यानी कि लोगों का ऐसा मिलना, है ना, ठीक है। चलिए देखते हैं। और assembling of two or more persons और फॉर, क्या लिखा है यहाँ पे, for transacting any lawful business. चलिए इसको समझते हैं, जो लिखा गया है एक बार आप इसको रीड कर लीजिए, ठीक है, आराम से कीजिए, कोई कहीं नहीं, रीड कर लिया। अब मुझे दोस्तों एक बात बताओ, मीटिंग जो है, ठीक है, बच्चा करे सर नॉर्मल मीटिंग क्या, आपको पता है सर हम चार लोग दोस्त जो है ना एकदम बेस्ट फ्रेंड्स है सर, हम सात बजे ना सब बिल्डिंग के नीचे मिलते हैं और बातचीत करते हैं, तो क्या सर उसे मीटिंग कहते हैं क्या? देखिए वो मीटिंग तो है, लेकिन आप उसको सही अंदाज में या सही मात्रा में उसको मीटिंग नहीं कह सकते, क्योंकि मीटिंग दोस्तों तब कहलाती है जब आप कुछ बिजनेस की बातें कर रहे हो, जब आप कुछ क्या कर रहे हो, लॉफुल बिजनेस की बातें कर रहे हो। यहाँ पे ध्यान दो, लॉफुल बिजनेस के बारे में आप कुछ बात करते हो। और अब मुझे एक बात बताओ, अपने जो राहुल सर है, ठीक है, वो ऐसे चेयर पे बैठे, एकदम ऐसा आराम से बैठे, ठीक, कोई बात नहीं, आराम से बैठे। ये पूरा जो टॉपिक है दोस्तों हम एग्जाम्पल के थ्रू ही समझने वाले हैं, और ये लेक्चर जो है स्टार्ट हो, चु, हो चुका है अभी, है ना, तो पूरा एग्जाम्पल पे ध्यान देना है, तभी आपको दोस्तों ये मीटिंग जो वर्ड है ना इसका और एक डिटेल मीनिंग आपको समझेगा। और अगर आपने ध्यान नहीं दिया तो तो फिर दिक्कत की बात है, है ना, पूरी दिक्कत जो है पूरे लेसन में आपको फेस करनी होगी। तो मेक श्योर करो अब सुन के लो, एक ही बारे में अच्छे से समझो। देखो अभी अपने राहुल सर है, है ना, ठीक है, चेयर पे बैठे आराम से।
राहुल सर पता है क्या मन में सोचते हैं, यार मुझे मीटिंग करनी है, एक काम करता हूँ ना, क्यों सबको बुलाऊं, गौरव सर को बुला के क्या करूंगा या बाकी साइंस के टीचर्स को बुला के मैं क्या करूंगा, अरे छोड़ो, एक चेयर पे बैठता हूँ, खुद से ही मीटिंग कर लेता हूँ, खुद से ही डिसाइड कर लेता हूँ, बाकी टीचर्स तक तो बात अपने आप पहुंच जाएगी। अब क्या ये चीज को हम मीटिंग कहेंगे क्या? बच्चा कह रहा है सर राहुल सर ने डिसाइड कर लिया, फिर बाकी टीचर्स को भी बता ही देंगे। हाँ सर मुझे लगता है ये एक मीटिंग आप शायद इसे कह सकते हो। दोस्तों ये पता है क्या, ये एक मीटिंग नहीं है, ये तो राहुल सर ने एक जगह पे बैठ के सोचा। अब यही दोस्तों देखिए गैदरिंग और असेंबलिंग, आपको पता है अपने jrtutorials की भी मीटिंग होती है दोस्तों, पता है हम सारे टीचर्स जो है मिलते हैं एक जगह पे और सोचते हैं बच्चों का रिस्पॉन्स कैसा आ रहा है, क्या हम दोस्तों आप लोगों को पढ़ा पा रहे हैं कि नहीं, क्या हम पोर्शन जो है टाइम टू टाइम आपको दे पाएंगे कि नहीं, ऐसी बाकी बहुत सारी चीजें हम डिस्कस करते हैं। अब ऑब्वियसली हम ये आपको यहाँ पे आके लाइव आके तो बताते नहीं या फिर इसका लेक्चर भी नहीं जाता, क्यों दोस्तों? क्योंकि ये एक प्राइवेट मीटिंग है। देखा दोस्तों मीटिंग जो एक वर्ड है ना यार दोस्तों, ये हर चीज में रिलेटेड है। इनफैक्ट आपके पेरेंट्स जो होंगे या आपके सिस्टर या ब्रदर्स जो होंगे ना दोस्तों, वो भी कुछ मीटिंग अटेंड करते होंगे। आपको पता है जो IT वाले फील्ड में हो गए या लाइक जो चार्टर्ड अकाउंटेंट हो गया, जितने भी फील्ड में हो ना, ये जो मीटिंग है ना यार हर किसी को करनी पड़ती है। और दोस्तों जब आप कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की बात कर लो, कंपनी के शेयर होल्डर्स की बात कर लो, कंपनी के सी ए, सी एस, जितने भी प्रोफेशनल्स हो गए ना, इन सभी को भी मीटिंग करनी पड़ती है। और ये मीटिंग पता है तब कहलाएंगे जब एक जगह पे, ठीक है, भले ही ऑनलाइन हो या ऑफलाइन हो, एक जगह पे दोस्तों एक इंसान बैठा है और सिर्फ एक इंसान नहीं, टू और मोर पर्सन, यहाँ पे ध्यान दो, दो या फिर दो से ज्यादा, जब दो चार लोग ऐसे आपस में बैठते हैं और मिलते हैं और फिर वो डिस्कस करते हैं, फालतू की बातें डिस्कस नहीं करते, लॉफुल बिजनेस, बिजनेस कैसे करना है चीज को डिस्कस करते हैं, इस चीज को कहते हैं दोस्तों मीटिंग। बहुत इंपॉर्टेंट है, I hope आपको समझ में आ रहा है। देखिए बहुत आसान है, मैंने इसको फालतू में ही थोड़ा सा डिटेल ले गया, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है यार, और बच्चों को थोड़ा सा ना एक अलग ही पर्सपेक्टिव है ये मीटिंग को लेके, तो मैंने सोचा थोड़ा सा आपको बताया जाए, ठीक है। एक बार देखिए साथ में रीड कीजिएगा। Defined as a gathering or assembling of two or more persons for transacting any lawful business। जैसे कि दोस्तों चार लोग मिलके, है ना, चार लोग, आप चार दोस्त मिलके बात कर रहे हो, है ना, अरे रोहन सुनना कल कॉलेज जाना है क्या, अरे आलस आ रहा है यार, वो जो मैथ्स का टीचर है ना, पता नहीं यार बहुत ज्यादा नींद आता है मेरे को उसके लेक्चर में। अच्छा यहाँ से है ना, यहाँ पे समझे राहुल सर वो कुछ ऐसी बात कर रहे हैं, क्या करना है, कल घूमने जाना है क्या। तो दोस्तों देखो यार ये एक मीटिंग तो है, लेकिन क्या यहाँ पे बिजनेस करने की बात हो रही है? नहीं ना। तो मतलब दोस्तों जहां पे बिजनेस रिलेटेड कुछ भी टॉपिक का डिस्कशन होगा उस चीज को कहते हैं मीटिंग, ठीक है। लॉफुल लैंग्वेज में सिखा रहा हूं आपको मैं, आपको दोस्तों लॉ के साथ अब आपको अडेप्ट होना है। ये मीटिंग के बहुत सारे मतलब होते हैं, लेकिन दोस्तों जब आप इसको पढ़ाई से या फिर जब आप इसको लॉ रिलेटेड या फिर जब आप इसको बिजनेस के टर्म से सोचते हो तो उसका जो मीनिंग होता है, जो उसका लिटरल मीनिंग होता है, कुछ ऐसा निकल के आता है। समझ में आ रहा है? ठीक है, मजा आ रहा है। चलिए आगे देखते हैं कंपनी मीटिंग। अब दोस्तों देखिए लेसन का अब अपन मतलब समझते क्या है, Company meeting is an official gathering, देखिए ऑफिशियल गैदरिंग है ऑफ शेयर होल्डर्स। शेयर होल्डर्स का मतलब पता है ना दोस्तों। चलिए, डायरेक्टर्स की मैनेजरियल पर्सनल और क्रेडिटर। क्रेडिटर मतलब कि जिससे अपन ने पैसे लोन पे लिए गए हैं, कंपनी ने किसी से लोन पे पैसे लिए गए, उस जिसने लोन दिया उस इंसान को कहते हैं क्रेडिटर। फॉर, आपको पता ही होगा क्रेडिटर तो, for discussing different issues related to company and arrive at decision. देखिए दोस्तों, कंपनी जो मीटिंग है ना, सेम डेफिनेशन उतार के लिख दिया है, बस यहाँ पे लिखा गया है एक ऐसी मीटिंग जहाँ पे कंपनी के शेयर होल्डर्स आते हैं, जहाँ पे कंपनी के डायरेक्टर्स आते हैं, जहाँ पे कंपनी के केएमपी आते हैं, ठीक है, और कौन, क्रेडिटर्स, डायरेक्टर, जितने भी लोग कह लो आप, सब आते हैं, एक कमरे में बैठते हैं और कंपनी के बारे में डिस्कशन होती है। ऐसे ये जब ऐसा हो, इसे कहते हैं कंपनी मीटिंग। लेकिन चलिए दोस्तों, मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं, एक सवाल पूछना है, इसे मेरे दिल में आ रहा है आपको एक सवाल पूछूं, क्या आप मुझे बता सकते हो कंपनी मीटिंग क्यों करती है? थोड़ा सोचो बैठ के, मतलब ऐसे नहीं टेक्स्ट को साइड में रख दो, आप थोड़ा सा दिमाग लगाओ कि कंपनी जो है दोस्तों ये मीटिंग क्यों करती है, ऐसा क्या दिक्कत आ गया इनको मीटिंग करना पड़ा। बच्चा कह रहा है सर शायद कुछ डिसीजन लेना हो। ओके, एकदम सही कह रहे हो, हाँ हाँ क्या कह रहे हो आप? बच्चा जो ऐसा आराम से लेटा हुआ है, हाँ हाँ क्या कह रहे हो आप? बच्चा कह रहा है सर गवर्नमेंट ने कुछ लॉ चेंज कर दिया होगा तो वो लॉ को अडेप्ट करने के लिए भी मीटिंग तो बुलानी पड़ेगी ना। बहुत अच्छा आपने पॉइंट रखा है, भले ही बच्चा भले ही लेट के देख रहा है लेकिन उसका फोकस है यहाँ पे, ठीक है, लेकिन मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ बैठ के देखो लेक्चर, ठीक है। फिर बच्चा कह रहा है सर कंपनी क्या पता पहले ना मैन्युफैक्चरिंग वाले बिजनेस में इन्वॉल्व होती होगी, लेकिन अब कंपनी को डिस्ट्रीब्यूशन वाले बिजनेस में भी आना है, अब इसके लिए दोस्तों मीटिंग तो बुलानी पड़ेगी। मतलब सर हम इन शॉर्ट ये कहना चाहते हैं कि मीटिंग पता है कंपनी कब बुलाती है? जब उनको कुछ इंपॉर्टेंट डिस्कशन करना पड़ता है। इनफैक्ट आपको पता है दोस्तों, जब कंपनी को डायरेक्टर को भी अपॉइंट करना पड़ता है या कंपनी को कुछ भी काम करना पड़े, लाइक 99.99% काम अगर करना पड़े, कंपनी को कुछ भी डिसीजन लेना पड़े, तो कंपनी पता है कैसे लेती है? मीटिंग लेती है। मीटिंग में सभी लोग जि, जितने भी लोगों को बुलाना पड़ता है उतने लोगों को बुलाती है, उनके सामने डिस्कशन करती है और फिर जब उस चीज को पास कर दे तब उसे एक सक्सेसफुल मीटिंग कहते हैं, है ना। लेकिन अगर पास नहीं भी किया जाए, डिस्कशन ही सिर्फ हो, उसको भी दोस्तों कंपनी मीटिंग कहते हैं। और दोस्तों इसके लिए ये जो चैप्टर है ना कंपनी मीटिंग, हमारे चैप्टर हमारे टेक्स्ट बुक में आया है, क्योंकि उसका जो इंपॉर्टेंस है ना दोस्तों बहुत ज्यादा है। अब आप समझ रहे हो ना, ये एक लेक्चर जो है स्टार्टिंग का, ये देखिए आज हम सिर्फ दो स्लाइड पढ़ने वाले, लेकिन ये जो पहला स्लाइड है ना ये आपको आज दोस्तों समझना ही होगा, क्योंकि ये जो है बेस क्रिएट करने वाला है पूरे सब्जेक्ट का, लाइक एसपी जो सब्जेक्ट है दोस्तों। याद करो वो दिन जब हमने दोस्तों सीखा था ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन के बारे में, हमने दोस्तों स्पेशल रेजोल्यूशन के बारे में सीखा था। तो दोस्तों ये जो रिजोल्यूशन है ये कहाँ पास होते हैं दोस्तों? ये जो रिजोल्यूशन है ये यही मीटिंग्स में पास होते हैं। तो यही तो वो चैप्टर सिखाने वाला है दोस्तों कि ये जो रिजोल्यूशन है कब पास होगा, ये रिजोल्यूशन में वोटिंग कैसे होगी, और ये रिजोल्यूशन में जब मीटिंग बुलाएंगे तो उस मीटिंग में कौन कौन अटेंड करेगा। ये चैप्टर इतना इंपॉर्टेंट है। अब आप मुझसे डील कर पा रहे हो, अब आप मुझे कनेक्ट कर पा रहे हो, अब आप मुझे समझ पा रहे हो, I hope, ठीक है। नहीं समझ में आ रहा कितना मिनट हुआ है, बारह मिनट तक हमने इंट्रोडक्शन लिया है, कोई बात नहीं, पीछे करके वापस देखो, लेकिन ये जो इंट्रोडक्शन जो है आपके दिमाग में आना चाहिए।
नहीं समझ में आ रहा फिर भी एक बार वापस देखो, फिर सर फिर भी नहीं आ रहा ना यार, तो ये मेरा Instagram आईडी है, यहाँ पे आप मुझे टेक्स्ट डाल दीजिए सो that मैं आपको जो डाउट है वॉइस के थ्रू क्लियर कर सकूँ, ठीक है। चलिए I hope दोस्तों आपको इंट्रोडक्शन तो समझ में। अब देखो यार यहाँ पे ये तो पांच मिनट का काम है, मैंने आपको बोला था ना आज का जो लेक्चर होगा पहला ये हम छोटा सा रखेंगे, इसके बाद से थोड़े से लेंथी लेक्चर्स आएंगे, लेकिन क्योंकि दोस्तों पहला लेक्चर जो है इंपॉर्टेंट है यार, यहाँ से बेस क्रिएट करना है ना यार भाइयों, मेरी प्यारी बहनों, है ना। एक बच्चे का कमेंट देखा था मैंने, सर आप भाई भाई कहते रहते हो हमेशा, देखो मुझे थोड़ी सी आदत है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है मेरी जो प्यारी जो फीमेल ऑडियंस है हमारी, जो हमारी प्यारी फीमेल स्टूडेंट्स है, है ना, हमारी प्यारी बहना जो है, हम आपको इग्नोर नहीं कर रहे यार भाई, में आप सारे, आप हमारे परिवार हो यार दोस्तों, आप सारे को हम कंसिडर करते हैं, ठीक है। तो मेरा थोड़ा सा स्टाइल है वैसा हर बात पे भाई भाई बोलना, लेकिन थोड़ा समझो यार, आपसे भी मैं बात कर रहा हूँ, ऐसा नहीं कि मैं सिर्फ लड़कों से बात कर रहा हूँ, नहीं नहीं नहीं, जब मैं भाई कह रहा हूँ ना, लड़कों को साइड में रखूँ, मैं आप सभी से बात कर रहा हूँ, ठीक है। चलिए यहाँ पे इंपॉर्टेंस ऑफ Company Meeting। अब हमने दोस्तों हमने इंट्रोडक्शन में तो समझा मीटिंग सर बहुत इंपॉर्टेंट है, कंपनी को डिस्कशन करना होता है, कंपनी वहां पे अपना काम बताती है लोगों को। अरे सुनो शेयर होल्डर, आपको पता है अपनी कंपनी जो है साल के शुरुआत में दस रुपए का हमारे पास प्रॉफिट था, लेकिन आज साल जब एंड होने वाला है हमारे पास पता है पूरे एक करोड़ का प्रॉफिट है। तो ये सब जो मैटर्स होते हैं पता है दोस्तों कहाँ डिस्कशन किए जाते हैं, मीटिंग्स में डिस्कस किए जाते हैं, है ना। और वहां पे दोस्तों रिजोल्यूशन वगैरह पास होता है। तो ये रिजोल्यूशन ये सारा ये चैप्टर में आने वाला है, और ये चैप्टर इसके लिए दोस्तों फ्यूचर पर्सपेक्टिव से भी बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो मेरा कोई भी बच्चा है आपको अच्छे से करना है। ये क्वेश्चन दोस्तों इंपॉर्टेंट है एग्जाम पर्पस के लिए, सीधा आ जाएगा आपको question for four marks, explain the importance of company meetings, ठीक है। साथ में ही ये आपको हेड पॉइंट्स याद कर लेने हैं, अंदर का जो एक्सप्लेनेशन है मन से लिखो, कोई बात नहीं है। चलिए समझते हैं opportunities for members to come together. देखिए राहुल सर का एग्जांपल लीजिए, यहाँ पे दोस्तों आपको भी पता है राहुल सर जो है इतने टाइम तक तो वो अकेले काम करते थे, उन्होंने पूरा चैनल संभाल के रखा था, लेकिन अब उनने थोड़े से टीचर्स अपॉइंट किए हैं सो that हम अपना जो स्कोप है टीचिंग का थोड़ा सा डाइवर्सिफाई कर सके, है ना। हम हमारे हाथ जो है थोड़े से लिमिटेड थे राहुल सर के, लेकिन अब क्या करना है भाई, अब सब कुछ अचीव करने की कोशिश में है, है ना। अब राहुल सर क्या कर रहे हैं, यहाँ पे उनने चेयर थी एक, चेयर थी एक, ठीक है, वो चेयर पे बैठे और अब उनने सोचा है देखो यार इतने टाइम तक तो मैं अकेला काम करता था, लेकिन अब तो हमारे पास एक टीम है ना, हम साइंस में भी कितने सारे टीचर्स हैं, कॉमर्स के फिलहाल मैं हूं, लेकिन इन फ्यूचर में भी अगर आप लोग प्यार दोगे तो बहुत सारे टीचर्स आएंगे, है ना, आएंगे, बिल्कुल आएंगे। लेकिन देखो यार दोस्तों अब मीटिंग, अब राहुल सर सोच रहे हैं अब अपने पास टीम तो है ही, मैं अकेला क्यों मीटिंग करूं, है ना, चलो सब टीचर्स को बुलाता हूं और मीटिंग करता हूं, उन सभी से पूछता हूं कि वो बच्चों को पढ़ा पा रहे हैं कि नहीं। तो ये सब जो है ना दोस्तों, देखो अब ये अपने राहुल सर है, अब इनने क्या करा, सारे टीचर्स को बुलाया, जिसमें से एक तुम्हारा भाई भी था, ठीक है। बाकी अपने अभिषेक सर हो गए, अपने नौशाद सर हो गए, ये अपने फिजिक्स के हीरो है ना संजीव सर हो गए, बाकी ये अपने सारे टीचर्स हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देखो यार, इतने टाइम तक तो राहुल सर ही सिर्फ डिसीजन लेते थे, लेकिन दोस्तों अब हम भी एक राहुल सर का पार्ट है, है ना। अब दोस्तों हम भी एक छोटा सा jrtutorials का पार्ट है। अब ये इस पार्ट जो हमें सौभाग्य मिला है, है ना, तो इस पार्ट में क्या दोस्तों हम भी अपने पॉइंट ऑफ व्यू रख सकते हैं कि नहीं? हम भी राहुल सर के साथ ऐसा डिस्कशन करेंगे ना, नहीं नहीं सर मैं क्या बोलता हूँ, हम ना थोड़ा सा लाइव लेक्चर स्टार्ट करते हैं अपने प्यारे बच्चों के लिए। तो ये सब जो पॉइंट्स है दोस्तों, ये सब क्या हो रहा है, मीटिंग में हम डिस्कस कर पा रहे हैं। और दोस्तों हम जो अपने पॉइंट्स रखने की जो हमें अपॉर्चुनिटी मिली है, ये क्यों मिली? बच्चा कह रहा सर ऑब्वियस सा बात है, क्योंकि आप लोग को मीटिंग करने की अपॉर्चुनिटी मिली। अगर राहुल सर बिना हमसे पूछे, बिना हमसे डिस्कस किए अगर कोई डिसीजन लेते हैं, है ना, तो हम इसमें अपना पॉइंट ऑफ व्यू तो रख ही नहीं सकते हैं, हम इसमें अपने ओपिनियंस, अपने सजेशंस एक्सप्रेस नहीं कर सकते हैं। ये हमें एक्सप्रेस करने का मौका क्यों मिला? क्यों मिला दोस्तों? मीटिंग के द्वारा, है ना। मीटिंग हुई, राहुल सर ने हमें मीटिंग में बुलाया, हम सभी ने दोस्तों अपने पॉइंट ऑफ व्यू रखे, तब जाके ही तो कुछ डिस्कशन जो हुई, इस डिस्कशन को कहते हैं मीटिंग। और दोस्तों ऐसे ही कुछ डिस्कशन होती है कंपनी में भी, भले ही वो प्राइवेट कंपनी हो, पब्लिक कंपनी हो, company limited by guarantee, company limited by shares, जितनी भी यार आपको कंपनी याद आ रही है, वन परसेंट कंपनी, जितने भी कंपनीज हो, उन सारी कंपनीज में दोस्तों ये मीटिंग होती है, वहां पे कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट डिस्कशन होते हैं, ठीक है। और इस डिस्कशन को ही कहते हैं कंपनी मीटिंग। तो ये इसकी इंपॉर्टेंस थी, अपॉर्चुनिटी फॉर मेंबर्स। अब हम दोस्तों jrtutorials के क्या है, हम मेंबर्स है ना यार, बिल्कुल आप सभी भी मेंबर यार दोस्तों। तो opportunities for members to come together and share their thoughts so that entire focus should be, क्या लिखोगे यहाँ पे, entire focus should be for the development of our organization, है ना। मतलब कि क्या दोस्तों, हमारा एंटायर फोकस ये है कि इस मीटिंग में जो भी डिस्कस होगा ना, हम इसको अपने बिजनेस में अप्लाई करेंगे और फिर जब अपना बिजनेस जो है बहुत आगे बढ़ सकेगा, मे बी ना बढ़े, लेकिन सबकी मेहनत, सबकी सोच तो मिली हुई थी ना, तो क्या पता काम थोड़ा और आगे तक जाए। समझ रहे हो कि नहीं मैं क्या डिलीवर करना चाह रहा हूँ? यहाँ पे देखिए मिनट्स जो है दोस्तों, भले ही आपको इसका मतलब नहीं समझ आता, कोई बात नहीं, क्योंकि मिनट्स का एक पूरा सा एक टॉपिक है, है ना, एक पूरा डिटेल में हम सीखने वाले हैं, इसी लेसन में सीखेंगे, तो टेंशन ना लो। बाकी मिनट्स जो है ना दोस्तों, आपको पता है ये मिनट्स लिखने का काम किसका होता है दोस्तों? मिनट्स लिखने का काम एक सेक्रेटरी का होता है, कंपनी सेक्रेटरी का काम होता है मिनट्स लिखने का। जो भी दोस्तों मीटिंग में डिस्कस होता है ना, एक एक चीज जो कंपनी सेक्रेटरी है कंपनी का, वो सब कुछ रिकॉर्ड करता है कि आज पांच बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स आए थे कंपनी में, एक बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स नहीं आया कंपनी में। हम लोग मतलब जो मीटिंग हुई हमारी, हमने इसमें ये डिस्कस करा कि हमारी जो सेल है इतनी कम क्यों है। उसके बाद डायरेक्टर वन जो है उसने ये वाला पॉइंट रखा, डायरेक्टर टू तो यार इन्वॉल्वमेंट ही नहीं दिखा रहा था, डायरेक्टर थ्री इनके घर में कुछ परेशानी थी तो इनको बीच मीटिंग में जाना पड़ा। ये सब चीज जो पता है एक कंपनी सब कुछ नोट करता है, कंपनी सेक्रेटरी जो है, अच्छा ये बात नहीं कर रहा है, इसका नाम लिख देता हूँ, अच्छा ये बहुत ज्यादा बात कर रहा है, इसने क्या क्या पॉइंट्स बोले, सबको लिखता है, वो एक नोट्स बनाता है और इस नोट्स को प्रिजर्व करके रखता है। और जब भी कोई शेयर होल्डर या फिर कोई गवर्नमेंट कब उठ के आ जाए, ए, तुम्हारी मीटिंग में क्या डिस्कस हुआ था, लो प्रूफ दो, है ना। तो ये मिनट्स जो है ये एक लीगल बुक है, सेक्रेटरी जाएगा, अरे गवर्नमेंट अंकल कैसे हो आप, ये लो मिनट्स, हमने जो भी मीटिंग में डिस्कस किया था ये उसका प्रूफ है। तो ये रोल प्ले करता है मिनट्स, बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आएगा, मैं आगे सीखेंगे इसको, टेंशन ना लो। लेकिन फिलहाल minutes of the previous meeting, देखिए दोस्तों मीटिंग में जो भी डिस्कस हुआ रहेगा, अगर कोई बाई चांस मीटिंग में नहीं आता या किसको भी मीटिंग में जाना है हुआ क्या, तो आएगा, मिनट्स बुक पढ़ेगा, अच्छा चार डायरेक्टर थे, ये ये डिस्कशन हुआ, चलो चलो पढ़ते हैं, ठीक है सब समझ गए, ये बुक पकड़िए हम चलते। तो ये मिनट्स इतना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है कंपनी की मीटिंग में। चलिए third point, fixation and implementation of policies, plans and programs. पूरा फोकस ये तीन वर्ड्स पे। देखिए फिक्सेशन, कंपनी की जब मीटिंग होती है सारे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स या सारे बड़े बड़े लोग आके मिलते हैं और डिस्कस करते हैं, अच्छा हमने ये पॉलिसी अप्लाई करी थी, ठीक है। फिर क्या दोस्तों, प्लान्स। कंपनी की मीटिंग में दोस्तों फ्यूचर के प्लान्स डिस्कस होते हैं। जैसे आपको पता है अब हमारा जब हम Jrtutorials के टीचर्स मिलते हैं तो हम भी प्लान करते हैं कि सर अभी यार देखो ऑफलाइन लेक्चर्स आ गए, लेकिन हमें कोशिश करनी है कि हम ऑनलाइन और थोड़ा सा जाए। लेकिन दोस्तों हम ऑनलाइन कब आएंगे, जब हमें आप जो हमारा परिवार है, हमारे जो प्यारे बच्चे हैं, वो थोड़ा सा इन्वॉल्वमेंट दिखाए, है ना, हम तभी ऑनलाइन आके सिखा पाएंगे। तो थोड़ा सा सपोर्ट करो यार दोस्तों, दोस्तों फटाफट शेयर करो यार तुम इस बात पे, ठीक है। लेकिन दोस्तों ये क्या है, ये हमारे jrtutorials का एक प्लान है ना कि हम अब हमारे जो भी बिजनेस है, वहाँ बिजनेस यानी कि हम जो लेक्चर्स प्रोवाइड करते हैं, हम इसे दोस्तों और डाइवर्सिफाई करना चाहते हैं। जैसे कि हम हमारा आपको पता है एक बार हमने लाइव में बात भी करी थी और राहुल सर इनफैक्ट मेरा प्लान भी है। अब देखिए हम आपको प्लान डिस्कस करने जा रहा हूँ कि हमें C A foundation, C S foundation के जो एक खास जो सब्जेक्ट होते हैं ना, खासकर लॉ वाले सब्जेक्ट को पढ़ाने की सोच रहे हैं। फिर दोस्तों आपको वो पता है कि अपना कॉमर्स के बच्चों का एक टेलीग्राम ग्रुप जो है, बच्चा कह रहा सर कौन सा ग्रुप है, सर्च करना Jrtutorials कॉमर्स ओनली करके एक टेलीग्राम ग्रुप है। अब ये जो ग्रुप है ना, मैं वहां पे आपको पता है दोस्तों डेली टारगेट्स भेजता हूँ, और ये सब मैंने दोस्तों राहुल सर के साथ पहले डिस्कस करा। क्या बोलते हो सर, जब हम बच्चों को ऐसा थोड़ा सा वन टू वन और थोड़ा सा इन्वॉल्वमेंट देंगे तो उनका जो प्यार है हमारी तरफ और बढ़ेगा, है ना। तो ये सब क्या है दोस्तों, हमारा प्लान है, ये हमारे पॉलिसीज है। हमारी पॉलिसी पता है क्या है कि हमें बच्चों के साथ एक अच्छा रिलेशन रखना है, सो that हमारा और उनका एक जो कनेक्शन है बनता रहे, आगे तक बढ़ता रहे। आपको पता ही है राहुल सर तो यार आप, आपके साथ जो है दोस्तों आज से जुड़े नहीं है, है ना। तो बस ये सब क्या है दोस्तों, ये सब हमारे केस में सोचो अपना जो जेआर का चैनल है, यहाँ पे भी दोस्तों पॉलिसीज, प्लान्स एंड प्रोग्राम्स होते हैं। तो दोस्तों बड़ी बड़ी कंपनी में नहीं होते होंगे क्या? बच्चा कह रहा सर बिल्कुल होते हैं, उनके भी प्लान होते होंगे ना, सारे कंपनीज के प्लान होते हैं। अगर आपका प्लान नहीं होगा तो आपकी कंपनी सस्टेन नहीं कर पाएगी मार्केट में, है ना दोस्तों। ये सब चीजें हम ओसीएम में सीखते हैं, प्लान्स, प्रोग्राम, पॉलिसीज वगैरह, ये सब आपको ट्वेल्थ में आने वाला है, बहुत आसान है। और इनफैक्ट मैं ये समझता हूँ कि आपको इसका बेसिक इंट्रोडक्शन तो पता ही होगा ना। चलिए एनालिसिस ऑफ प्रॉब्लम, ये तो मुझे आप बताओगे। मीटिंग में क्या होता है, कंपनी के सारे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स आ गए, है ना, वो लोग डिस्कस करते हैं, यार आपको पता है अपना जो प्रोडक्ट है ना, इसकी बहुत सेल जो है बहुत कम हो रही है, मुझे लगता है अपने को जो मैनेजमेंट है ना, मैनेजमेंट को थोड़ा सा सुधारना होगा, या फिर अपने को एक नया मैनेजर अपॉइंट करना होगा, और जो ऑलरेडी मैनेजर जो है ना अपने कंपनी का, इसको शायद निकालना होगा, ये सही से काम नहीं कर रहा है यार, इसको निकालना पड़ेगा। तो दोस्तों ये सब जो डिस्कशन है ना, ये आप जब मीटिंग में करते हो, उसके बाद दोस्तों आप अपने प्रॉब्लम्स को एनालाइज करते हो सारे। जैसे दोस्तों अपना पता है Jrtutorials का भी जब मीटिंग होता है, हम सारे टीचर्स आके मिलते हैं, हम प्रॉब्लम में पता है क्या डिस्कस करते हैं, अपने जो बच्चे ना यार चैनल को शेयर नहीं कर रहे यार, ना तो हम पैसे कमा रहे हैं, लेकिन एटलीस्ट जब हमें कुछ लोगों का आप कह सकते हो एक रिकग्निशन मिलेगा तो हमें भी बहुत खुशी होगी। हम ये भी डिस्कस करते हैं, पता नहीं हम कब है ना अपना जो परिवार है इसे एक मिलियन से ज़्यादा हो जाएगा। अब जब ये लेक्चर जा रहा है तो अब एक मिलियन हो जाए तब मुझे पता नहीं है ना, आप लोग इतना प्यार करते हो, लेकिन दोस्तों क्या है, हमें आपके प्यार में कमी पड़ रही है। अब ये जो है ये एक प्रॉब्लम है, हम ये मीटिंग में बैठ के डिस्कस करते हैं, हाँ यार थोड़ा सा प्यार की कमी पड़ रही है, कॉमर्स में खासकर कमी पड़ रही है, ऐसा अगर कोई भूल गया तो मैं रो दूंगा यार दोस्तों, इस बात पे शेयर करना है, ठीक है। लेकिन ये क्या है, ये मीटिंग में दोस्तों हम एनालाइज कर हम एनालाइज कर रहे हैं, अरे पेन नीचे गिर गया था, क्या कर रहे हैं हम, हम एनालाइज कर रहे हैं कि अपने मीटिंग में प्रॉब्लम क्या आ रही है यार, अपना चैनल आगे क्यों नहीं बढ़ रहा। बच्चा कह रहा है सर क्या बात कर रहे हो, इतना तो आगे बढ़ गया और कितना आगे बढ़ना है, अरे हमें कभी नहीं रुकना है, है ना, हमें आगे बढ़ते रहना है, अभी तो बस शुरुआत हुआ है दोस्तों। चलिए लीगल रिक्वायरमेंट, लीगल मतलब कि दोस्तों आपको भी पता है लॉ, उसको लीगल टर्म आप कह सकते हो डिनोट करते हैं। बाकी देखिए दोस्तों एक कंपनी जो है ना, आप कह सकते हो, आपको पता है इस पे एक लीगल रिक्वायरमेंट है गवर्नमेंट द्वारा कि एक कंपनी जो है उसको साल में चार मीटिंग तो करनी है। चार पता है कौन सी बोर्ड मीटिंग करनी है, बोर्ड मीटिंग जब आप करोगे तो उतने डेज का मिनिमम गैप होना चाहिए। ये सब जो गैप है हम आगे सीखने वाले हैं। तो एक लीगल रिक्वायरमेंट है, कंपनी के ऊपर बाउंड है कि कंपनी को कंपलसरी मीटिंग करनी है। अरे दोस्तों आप मुझे एक बात बताओ, अगर कंपनी वाले मीटिंग नहीं करेंगे तो वो लोग डिसीजन कैसे लेंगे, और अगर डिसीजन नहीं लेंगे तो कंपनी कैसे चलेगी, है ना। कितना बेसिक सा बात है। अरे क्या बात कर रही है, पांच वाला पॉइंट है, फालतू पॉइंट, इसको हटाओ। बाकी अदर कोई भी रिक्वायरमेंट हो, मतलब कि बाकी और कोई भी अदर इंपॉर्टेंस हो, तो इन शॉर्ट आपको ये लिखना है कि ये सब वजह से आप कंक्लूड करना चाहते हो कि कंपनी में एक मीटिंग होना बहुत ही ज़्यादा नेसेसिटी है, और अगर कंपनी को मार्केट में सस्टेन करना है तो मीटिंग जो है एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। देखो यार दोस्तों आपका आंसर कुछ इस तरह से कंक्लूड होना चाहिए, कंक्लूजन। तो इसी के साथ हमने इंपॉर्टेंस ऑफ कंपनी मीटिंग वाले पार्ट को कंप्लीट करा। एंड आई होप दोस्तों कंपनी क्या होती है थोड़ा सा आपको याद है, मीटिंग क्या होती है आज आपने अच्छे से समझा, इंपॉर्टेंस क्या होता है आज आप यहां से सीख के गए हो। आई होप यार सीख के गए कि नहीं बताना एक बार कमेंट सेक्शन में शेयर करना दोस्तों अपने फ्रेंड्स के साथ। बाकी यार अपने पापा मम्मी के फोन से भी लाइक वगैरह कर देना, ठीक है। बाकी दोस्तों अगर कोई भी डाउट आ रहा है कमेंट सेक्शन है, प्यार बांटिए कमेंट सेक्शन में। आपकी अगर कोई भी कठिनाई आ रही है मेरे रिलेटेड, कोई भी प्रॉब्लम है, कोई भी इशू है, मैं पढ़ा नहीं पा रहा हूँ, प्लीज कमेंट सेक्शन में बताइएगा। बाकी दोस्तों ये मेरा इंस्टाग्राम आईडी है यार, हम भी बहुत जल्द वन थाउजेंड फॉलोअर्स क्रॉस करवा दो, और तुम्हारे भाई के भी थोड़े से इतना प्यारे बच्चे यार तुम, ठीक है। चले फिर एंड कर रहा हूँ इस लेक्चर को। लेक्चर नंबर टू में मैं आप सभी से मिलने वाला हूँ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा, मस्ती कीजिए यार, कॉलेज लाइफ में अभी आपकी इलेवेंथ में हो, मजे करो, लेकिन दोस्तों पढ़ाई के लिए भी टाइम निकालना है, पढ़ाई कॉम्प्रोमाइज नहीं होनी चाहिए, बस बाकी जो करना है करो, ठीक है। चलो यार दोस्तों लेक्चर को अपन यहाँ पे एंड करते हैं, ख्याल रखना।